Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 10 जनवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बता दूं, यदि आप हमारे जितने भी Daily current affairs PDF हो, चाहे Weekly current affairs हो, Monthly current affairs हो या फिर हर महीने के बैंकिंग या इकोनॉमिक करंट अफेयर्स हो, इनकी यदि आप PDF चाहते हैं तो आप Current affairs funda का जो वन ईयर मेंबरशिप प्लान है उसे ज्वाइन कर सकते हैं। इसके तहत आपको एक साल तक जितने भी हमारे PDFs हैं वो प्रोवाइड होती हैं और इन्हें आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में दे दिया गया है। और कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस PDF को संबंधित तो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिखिएगा। और आपको बता दें, आप ऐप से भी पढ़ सकते हैं हमारे करंट अफेयर्स को, या फिर आप कंप्यूटर से या अपने लैपटॉप से भी वेब लॉगिन कर सकते हैं। तो दोनों ऑप्शन आपके पास हैं। और जितनी भी एग्ज़ाम है, एसएससी हो, बैंक हो, रेलवेज़ हो या फिर स्टेट लेवल का एग्ज़ाम हो, सब करंट अफेयर्स हम कवर करते हैं। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। Leading jewellery and watch maker Titan is part of which multinational conglomerate? आभूषण और घड़ी निर्माता टाइटन किस बहुराष्ट्रीय समूह का हिस्सा है? ऑप्शंस हैं टाटा, अडानी, रोलेक्स या फिर रिलायंस। तो जल्दी से आप इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में कर दीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे। और सेम क्वेश्चन हम टेलीग्राम पर भी पोस्ट करते हैं। सही आंसर यदि आपको नहीं मालूम है तो आप टेलीग्राम पर हमारे करंट अफेयर्स फंडा चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर PDFs भी हम आपके साथ शेयर करते रहते हैं। The first G20 Global Partnership for Financial Inclusion meeting under G20 India Presidency kicked off in which city? G20 India Presidency के तहत वित्तीय समावेशन के लिए पहली G20 ग्लोबल पार्टनरशिप की बैठक किस शहर में शुरू हुई है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है कोलकाता। आपको जानना चाहिए भारत की G20 प्रेसिडेंसी के तहत first G20 global partnership for financial inclusion meeting ये कोलकाता वेस्ट बंगाल में किक्ड ऑफ हुई है, यानी कि इसकी शुरुआत हुई है। और इसमें डिजिटल फाइनेंशियल इंक्लूजन और रेमिटेंस कॉस्ट रिड्यूसिंग, साथ ही एमएसएमई जो सेक्टर है या फिर एसएमई सेक्टर जो है उसके फाइनेंसिंग के लिए आ, से संबंधित टॉपिक्स पर बातचीत हुई है। आप सभी जानते हैं भारत के पास जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है और थीम क्या है? वसुधैव कुटुंबकम, यानी कि one earth one family one future. Which Indian athlete has won the under 15 British Open squash title recently? किस भारतीय एथलीट ने हाल ही में अंडर 15 ब्रिटिश ओपन स्क्वैश खिताब जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है अनाहत सिंह।
तो जानिएगा इंडियन स्क्वैश प्रोडिगी, देखिए प्रोडिगी का मतलब होता है प्रतिभा संपन्न बालक या बालिका जिसके पास मतलब अद्भुत टैलेंट हो, उसको बोलते हैं प्रोडिगी। ये मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि आपके इंग्लिश में ये शब्द भी यूज़ हो जाता है कभी-कभी कॉम्प्रिहेंशन में या फिर सिनोनिम्स वगैरह में पूछ लिया जाता है। तो याद रखिएगा जो कोई प्रतिभा संपन्न बालक या बालिका हो उसको बोलते हैं प्रोडिगी। तो अनाहत सिंह की बात हो रही है, इन्होंने गर्ल्स अंडर 15 स्क्वैश टाइटल जीता है ब्रिटिश जूनियर ओपन टूर्नामेंट में। कहाँ हुआ ये? बर्मिंघम में। किसे हराया इन्होंने? सोहेला हजेम, ये इजिप्ट की है, इन्हें हराया है। Union Home Minister Amit Shah inaugurated the 122 foot high marching polo statue in which state? केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस राज्य में 122 फुट ऊंची मार्चिंग पोलो प्रतिमा का उद्घाटन किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी मणिपुर है। जानिएगा union home minister Amit Shah Manipur के दौरे पर रहे। इन्होंने यहाँ मणिपुर के ईस्ट इम्फाल में 122 फुट हाई मार्चिंग पोलो स्टैचू को इनोग्रेट किया है। आपको बता दें इन्होंने मणिपुर में 1311 करोड़ रुपए के 21 डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स की आधारशिला रखी है। अच्छा, आपको जानना चाहिए जो मॉडर्न डे गेम है पोलो का जो गेम है, सब बोला जाता है कि पोलो जो है वो मणिपुर से ओरिजिनेट हुआ है। मणिपुर में इसका नाम होता है सागोल कांगजई, तो इसी को हम मॉडर्न डे में पोलो बोलते हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए अमित शाह ने 160 फीट टॉल ट्राइकलर यानी कि तिरंगे को भी इनोग्रेट किया है। कहाँ पर? हिस्टोरिक आज़ाद हिंद फौज हेडक्वार्टर्स जो कि मोइरांग में है, और ये टॉलेस्ट नेशनल फ्लैग है पूरे नॉर्थ ईस्ट में। साथ ही आपको जानना चाहिए मणिपुर से संबंधित ही एक और current affair, prime minister Narendra Modi ने मणिपुर के लोगों को बधाई दी है क्योंकि यहाँ पर कांगला नोंगपोक थोंग ये एक ब्रिज है, ये खोल दिया गया है। Which edition of Pravasi Bharatiya Divas Convention was inaugurated by Prime Minister Narendra Modi in Indore, Madhya Pradesh? Madhya Pradesh के इंदौर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन के किस संस्करण का उद्घाटन किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है सेवनटीन्थ। तो आपको जानना चाहिए सेवनटीन्थ प्रवासी भारतीय दिवस कन्वेंशन ये इंदौर मध्य प्रदेश में 9 जनवरी को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी द्वारा इनोग्रेट किया गया है। साथ ही इन्होंने पोस्टल स्टाम्प भी रिलीज़ की है और ये पोस्टल स्टाम्प है सुरक्षित जाएं और प्रशिक्षित जाएं, तो इस पर ये पोस्टल स्टाम्प रिलीज़ की गई है। साथ ही इन्होंने फर्स्ट एवर डिजिटल प्रवासी भारतीय दिवस एग्जीबिशन को भी इनोग्रेट किया है। किस थीम पर? आज़ादी का अमृत महोत्सव, contribution of diaspora in Indian freedom struggle.
आपको जानना चाहिए प्रवासी भारतीय दिवस कन्वेंशन के बारे में, जानते ही होंगे आप, क्योंकि कई बार भी मैं बता चुका हूँ आपको। जो ओवरसीज़ इंडियंस हैं उनके साथ कनेक्ट होने का ये एक मौका होता है और ये सेवनटीन्थ एडिशन है। मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के साथ मिलकर 8 से 10 जनवरी 2023 के बीच इंदौर में इसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। थीम क्या है इसका, ये महत्वपूर्ण रहेगा, diaspora reliable partners for India's progress in Amrit Kaal. ये थीम महत्वपूर्ण है इस प्रवासी भारतीय दिवस के लिए। आपको जानना चाहिए जो सेवनटीन्थ प्रवासी भारतीय दिवस कन्वेंशन है ये फिजिकली 4 साल के बाद ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, यानी कि जो फिजिकल इवेंट है जिसमें लोग इन पर्सन उपस्थित हैं, ये 4 साल बाद हो रहा है क्योंकि कोविड के कारण। और आपको बता दें पिछली बार ये 2021 में हुआ था, तब वर्चुअली हुआ था। तो इस तरह से भी पूछ लिया जाता है, जो स्टेटमेंट टाइप क्वेश्चन है उनमें पूछ लिया जाता है कि, कि 4 साल बाद ये फिजिकली तौर पर होस्ट किया जा रहा है। अच्छा, जो ये प्रवासी भारतीय दिवस कन्वेंशन है इसमें 5 थीमेटिक प्लेनरी सेशंस हैं, ये आप देख सकते हैं, और 3 सेगमेंट्स हैं। सेगमेंट्स देखेंगे हम। 8 जनवरी 2023 को यूथ प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया। 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस कन्वेंशन इनॉग्रेट किया गया नरेंद्र मोदी के द्वारा, और इसमें जो चीफ गेस्ट रहे ये गयाना के प्रेसिडेंट डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली रहे, और स्पेशल गेस्ट ऑफ ऑनर कौन रहे, जो सूरीनाम के प्रेसिडेंट हैं चंद्रिका प्रसाद संतोखी। और 10 जनवरी 2023 को राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ये प्रवासी भारतीय सम्मान अवार्ड्स 2023 देंगी। For how much rupees will RBI issue sovereign green bonds? RBI कितने रुपए के लिए सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड्स जारी करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है 16,000 करोड़ रुपीस। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा है कि हम सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड्स इशू करने जा रहे हैं 2 ट्रांचेस में, और हर एक कितने का हुआ, 8,000 करोड़ ईच, यानी कि टोटल एग्रीगेट अमाउंट कितनी है 16,000 करोड़ की, और 2 ट्रांचेस में इशू किए जाएंगे 8,000 करोड़ 8,000 करोड़ में। कब? 25 जनवरी और 9 फरवरी को। टेन्योर कितना रहेगा? 5 साल और 10 साल का। और जो इसकी प्रोसीडिंग्स हैं किसके लिए यूज़ की जाएंगी, जो पैसा यहाँ से सरकार के पास आएगा, सरकार आरबीआई के थ्रू इशू करवाती है, इसका जो पैसा होगा वो जो ग्रीन प्रोजेक्ट्स हैं उनमें लगाया जाएगा। अच्छा, आपको यहाँ जानना चाहिए सोवरेन लिखा है, सोवरेन का मतलब क्या होता है? सोवरेन का मतलब होता है सरकार द्वारा इशू किया जा रहा है, यानी कि इसमें आपको कोई घाटा नहीं होगा। इसमें जितना रिटर्न आपको बताया गया है 9% 10%, वो आपको मिलना ही मिलना है, ठीक है। हाँ, ये हो सकता है कि जैसे श्रीलंका है, पाकिस्तान है, तो यहाँ पर क्या है, इकोनॉमी पूरी तरह से फेल हो गई, यहाँ की सरकार खुद घाटे में है, तो हो सकता है वहाँ पर जो सरकार ने वादे किए हों वो पूरे ना कर पाएँ, लेकिन भारत की स्थिति इस तरह की नहीं है, ठीक है। तो बिल्कुल सिक्योर है, सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड्स है। ग्रीन लिखा है यानी कि ग्रीन प्रोजेक्ट्स में रहेगा, ऐसा नहीं है कि सरकार ने पैसा उठा लिया यहाँ से ग्रीन बॉन्ड्स के नाम पे और कोई कोयला फैक्ट्री लगाने के लिए उस उस पैसे को यूज़ कर रही हैं, तो ऐसा नहीं होगा। ग्रीन प्रोजेक्ट्स मिलेगा, सोलर हो गया, विंड पावर हो गया, इस तरह के कामों में ही लगेगा। आपको बता दें यूनियन बजट 2022-23 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा था कि हम सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड्स इशू करने जा रहे हैं जो ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं उनके लिए। और जो सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड फ्रेमवर्क है ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने इशू किया था 9 नवंबर 2022 को, इसका जो पूरा फ्रेमवर्क है। जैसे कि मैंने आपको बताया, green bond is a type of debt security created for funding और refunding projects contributing positively to the climate और इकोसिस्टम। अब इसमें और ऑर्डिनरी बॉन्ड्स में क्या डिफरेंस है? केवल इतना ही डिफरेंस है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ से जो फंड रेस होगा वो केवल और केवल जो ग्रीन प्रोजेक्ट्स हैं उनके लिए लगेगा। India surpassed which country to become third largest auto market in the world. Bharat किस देश को पीछे छोड़कर दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी जापान है। तो आपको जाना चाहिए पहली बार ऐसा हुआ है कि भारत ने जापान को पीछे छोड़ दिया है ऑटो सेल्स के मामले में। तो बात 2022 की हो रही है और निके एशिया ने ये रिपोर्ट की है। इसी के साथ Bharat third largest auto market बन गया है वर्ल्ड में। आपको बता दें पिछले साल भारत ने आ, कितने न्यू व्हीकल सेल किए? 4.25 मिलियन यूनिट्स, जबकि जापान में किए गए 4.2 मिलियन। पहले नंबर पर चाइना है, दूसरे नंबर पर यूएसए और तीसरे नंबर पर भारत आ गया है। Kesari Nand Tripathi, who passed away recently, served as the governor from 2014 to 2019 of which state? Kesi Kesi Nand बोला ना मैं, केसी नाथ, केसी नाथ त्रिपाठी जिनका हाल ही में निधन हो गया, ने 2014 से 2019 तक किस राज्य के राज्यपाल के रूप में कार्य किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है वेस्ट बंगाल। तो आपको जाना चाहिए former governor of West Bengal 2014 से 2019 तक ये वेस्ट बंगाल के गवर्नर रहे। बिहार, मेघालय और मिजोरम यहाँ के भी गवर्नर रहे हैं शॉर्ट टेन्योर के लिए। यूपी लेजिस्लेटिव असेंबली के स्पीकर भी रहे, भारतीय जनता पार्टी के सीनियर लीडर रहे। कौन? केसरीनाथ त्रिपाठी। इनका हाल ही में निधन हो गया है अठासी वर्ष की उम्र में। आपको बता दें सिक्स टर्म्स एमएलए रहे हैं और उत्तर प्रदेश लेजिस्लेटिव असेंबली के थ्री टाइम्स स्पीकर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के प्रेसिडेंट भी रहे हैं उत्तर प्रदेश में और यूपी गवर्नमेंट में जब जनता पार्टी की रेजिम थी वहाँ पर कैबिनेट मिनिस्टर भी रहे हैं 1977 से 1979 के बीच में। एक और Obituary देख लेते हैं, रहमान राही, ये जाने माने पोइट थे और कश्मीर से पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था। इनका भी हाल ही में निधन हो गया है 98 की एज में। 2007 में इन्हें ये ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था इनके कलेक्शन सियारुद जरेन मंच के लिए।
Who will be conferred with the 2022 CLP Award for Global Leadership by Harvard Law School? Harvard Law School द्वारा ग्लोबल लीडरशिप के लिए 2022 CLP award से किसे सम्मानित किया जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है डी वाई चंद्रचूड़। तो जानिएगा Harvard Law School Center on the Legal Profession, इन्होंने डिसाइड किया है कि Chief Justice of India D Y Chandrachud को Center on the Legal Profession Award for Global Leadership से सम्मानित किया जाएगा। आपको बता दें ये अवार्ड इन्हें जो लीगल प्रोफेशन में इनकी जो लाइफ टाइम सर्विस रही है उसके लिए दिया जा रहा है। Who has been honored with the Lifetime Achievement Award at the 15th edition of the Jaipur International Film Festival? Jaipur अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के 15वें संस्करण में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा अपर्णा सेन। तो जानिएगा veteran actor director Aparna Sen, इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया जा, किया गया है जो फिफ्टींथ एडिशन रहा जयपुर इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, इसके ओपनिंग सेरेमनी के दौरान। आपको बता दें जो अपर्णा सेन है इन्होंने अपना फिल्म डेब्यू तीन कन्या से शुरू किया था। इसको डायरेक्ट किया था सत्यजीत रे ने 1961 में। The book Chief Minister's Diary number one is related to the Chief Minister of each state. मुख्यमंत्री की डायरी क्रमांक वन पुस्तक किस राज्य के मुख्यमंत्री से संबंधित है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी आसाम है। तो आपको जाना चाहिए former Chief Justice of India and member of Rajya Sabha Ranjan Gogoi, इन्होंने एक बुक रिलीज किया जिसका टाइटल है Chief Minister's Diary number one. तो इसमें जो आसाम के चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा, उनका एज अ चीफ मिनिस्टर जो पहला साल है ऑफिस में वो किस तरह का रहा उसके बारे में बताया गया है। Which is the official youth engagement group of G twenty? G twenty का आधिकारिक युवा इंगेजमेंट समूह कौन सा है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है वाई ट्वेंटी। तो जानिएगा Union Minister of Youth Affairs and Sports Anurag Singh Thakur, इन्होंने वाई ट्वेंटी समिट का थीम्स, लोगो, वेबसाइट इसको लॉन्च किया है न्यू दिल्ली में कर्टेन रेजर इवेंट में। कर्टेन रेजर इवेंट मतलब क्या होता है, अब ये वाई ट्वेंटी समिट जो होने वाली है उससे पहले की जो तैयारी होती है, जो एक रिहर्सल टाइप होता है, उसको बोलते हैं कर्टेन रेजर इवेंट। तो उसके दौरान इन्होंने ये सब लॉन्च किए हैं। आपको बता दें जो ये वाई ट्वेंटी समिट है भारत पहली बार होस्ट कर रहा है। Y twenty is the official youth engagement group of G twenty. It provides a platform that allows youth to express their vision and ideas on the G twenty priorities. तो यूथ अपना विजन और आइडिया यहाँ पर एक्सप्रेस कर सकता है।
5 थीम्स इसके आपको जानना चाहिए, future of work, industry 4.0, innovation and twenty first century skills. दूसरा है climate change and disaster risk reduction, making sustainability in a way of life. तीसरा है peace building and reconciliation, ushering in an era of no war. चौथा है shared future, youth in democracy and governance and health. पांचवा है wellbeing and sports, agenda for youth. Which of the following has become the official kit sponsor of the Indian cricket team? निम्नलिखित में से कौन भारतीय क्रिकेट टीम का आधिकारिक किट प्रायोजक बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है के के सी एल। तो आपको जाना चाहिए board of control for cricket in India यानी कि बी सी सी आई, इन्होंने केवल किरण क्लोथिंग लिमिटेड के के सी एल को साइन कर लिया है इंडियन क्रिकेट टीम के ऑफिशियल स्पॉन्सर के लिए, और ये एम पी एल को रिप्लेस कर रहे हैं। इस डील के साथ ही जो टीम इंडिया की जर्सी है उसमें किलर लोगो यूज़ किया जाएगा राइट पर चेस्ट में। और कब तक का एग्रीमेंट किया गया है? 31 मई 2023 तक। तो कौन होगा नया स्पॉन्सर? के के सी एल, केवल किरण क्लोथिंग लिमिटेड। किसको रिप्लेस कर रहा है? एम पी एल को। Neeru Yadav, fondly known as hockey वाली sarpanch, has inked a pact with which agency to start farmers producers organisation. Neeru Yadav, जिन्हें हॉकी वाली सरपंच के नाम से जाना जाता है, ने किसान उत्पादक संगठन शुरू करने के लिए किस एजेंसी के साथ समझौता किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है नाबार्ड। तो जानिएगा नीरू यादव, इन्हें हॉकी वाली सरपंच भी कहते हैं। इन्होंने लंबी आहिर विलेज में जो फार्मर्स हैं उनको स्ट्रेंथन करने के लिए इनिशिएटिव लिया है। इन्होंने नाबार्ड के साथ पैक्ट साइन किया है और किस लिए? फार्मर्स प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट करने के लिए। किसके असिस्टेंस से? एस आई आई आर डी की असिस्टेंस, यानी कि society of Indian institute of rural development. आपको जानना चाहिए जो एफ पी होता है ना, फार्मर्स प्रोड्यूसर्स ऑर्गेनाइजेशन, ये एक लीगल एंटिटी होते हैं जिन्हें प्राइमरी प्रोड्यूसर्स फॉर्म कर सकते हैं। प्रोड्यूसर्स मतलब farmers, milk producer, fisherman, weavers, rural artisans, craftsman, ये सभी इक्विटी शेयर के हिसाब से कंपनी फॉर्म कर सकते हैं। आपको बता दें सच्ची सहेली महिला एग्रो प्रोड्यूसर कंपनी लिमिटेड इसका नाम है और ये फिफ्टींथ सच एफ पी ओ है जिसे नाबार्ड द्वारा राजस्थान में लॉन्च किया गया है। नीरू यादव की अगर हम बात करें तो इन्होंने जो विलेज गर्ल्स होती हैं उनको ट्रेन करने के लिए अपनी सैलरी डोनेट की और प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तहत 10 गर्ल्स को इन्होंने सक्सेसफुली ट्रेन किया और उनकी मदद की एम एन सीज में प्लेस्ड होने के लिए।
BSE has joined hands with which state government for the development of SMEs, small medium enterprises? BSE ने SMEs लघु मध्यम उद्यम के विकास के लिए किस राज्य सरकार के साथ हाथ मिलाया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए गोवा है। तो जानेगा लीडिंग स्टॉक एक्सचेंज बीएसई, इसने गवर्नमेंट ऑफ गोवा के साथ हाथ मिलाया है, किस लिए? एसएमईज जो होते हैं स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, उनके डेवलपमेंट के लिए। तो अब जो ये गोवा सरकार के साथ एसोसिएशन किया गया है बीएसई द्वारा, तो इसमें बीएसई क्या करेगा, जो राज्य में एसएमईज हैं उनमें अवेयरनेस जो है क्रिएट करेगा। किससे संबंधित, कि आप अगर एक्सचेंज जो स्टॉक एक्सचेंज होते हैं, यदि आप उसमें अपनी कंपनी को लिस्ट करते हैं तो उससे आपको क्या क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं, साथ ही किस तरह से आप कैपिटल रेस कर, कर सकते हैं इसके बारे में भी बताएगा। Managing director and CEO of BSE हैं Sundar Raman Ramamurthy. Chherchhera festival is celebrated in which state? Chherchhera उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन सी छत्तीसगढ़ है। तो छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर भूपेश बघेल, इन्होंने ट्रेडिशनल छेरछेरा फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया दूधधारी मठ जो कि स्टेट कैपिटल रायपुर में है। आपको जानना चाहिए जो ट्रेडिशनल फेस्टिवल है छेरछेरा, ये full moon night of Poush Hindu calendar month में मनाया जाता है और ये एक हैप्पीनेस का फेस्टिवल होता है जब लोग जो अपनी कल्टीवेशन के बाद जो क्रॉप्स को अपने घर ले जाते हैं तो जो खुशी होती है उसको सेलिब्रेट किया जाता है इस फेस्टिवल के रूप में। In how many districts did Pradhan Mantri National Apprentice Mela PMNAM is being conducted? प्रधानमंत्री राष्ट्रीय शिक्षुता मेला कितने जिलों में आयोजित किया जा रहा है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी 242। तो आपको जानना चाहिए प्रधानमंत्री नेशनल अप्रेंटिस मेला PMNAM इसको 242 डिस्ट्रिक्ट्स में कंडक्ट किया जा रहा है ministry of skill development and entrepreneurship के द्वारा। तो इसमें जो लोकल बिजनेस हैं, कंपनीज हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनको इनवाइट किया गया है और जो कैंडिडेट्स हैं क्लास फिफ्थ से ट्वेल्थ पास आउट वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। Which state has become India's first fully digital banking state? कौन सा राज्य भारत का पहला पूर्ण डिजिटल बैंकिंग राज्य बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है केरल। एक मिनट, हाँ, Which state has become India's first fully digital banking state? कौन सा राज्य भारत का पहला पूर्ण डिजिटल बैंकिंग राज्य बन गया? सही आंसर ऑप्शन ए है केरल। तो आपको जाना चाहिए चीफ मिनिस्टर पिनराई विजयन इन्होंने डिक्लेयर किया है कि केरल जो है फर्स्ट स्टेट बन गया है भारत में जिसने जो भी एलिजिबल अकाउंट्स हैं उनमें डिजिटल बैंकिंग की सुविधा इनेबल कर दी है। तो राज्य में अब तीन दशमलव सात छः करोड़ बैंक खातों में कम से कम एक प्रोडक्ट डिजिटल रूप से उपलब्ध है, ऐसा कहा है स्टेट लेवल की बैंकर्स कमेटी ने। आपको बता दें 2021 में त्रिशूर ये फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट बना था स्टेट में जिसने डिजिटल बैंकिंग को इम्प्लीमेंट किया था। किस स्कीम के तहत? आरबीआई की expanding and deepening of digital payments ecosystem scheme के तहत। Who has been elected US House Speaker? US House Speaker किसे चुना गया है? सही आंसर ऑप्शन सी है केविन मैकार्थी। तो जाने का रिपब्लिक रिपब्लिकन पार्टी के हैं केविन मैकार्थी, ये फिफ्टी फिफ्थ स्पीकर बन गए हैं यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के। तो फिफ्टीन राउंड्स की वोटिंग चली यहाँ पर, उसके बाद इन्हें ये पद मिला है। आपको बता दें काफ़ी बड़ा पद ये माना जाता है स्पीकर का भी, और प्रेसिडेंट बनने की लाइन में वाइस प्रेसिडेंट के बाद ये दूसरा पद होता है। लिखा है ना, the post is second in line to the presidency after the US vice president. ICICI Prudential Life Insurance signed with which cricketer for its 360 degree financial protection plan? ICICI Prudential Life Insurance ने अपनी 360 डिग्री वित्तीय सुरक्षा योजना के लिए किस क्रिकेटर को हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है सूर्य कुमार यादव। तो देखिए सूर्य कुमार यादव को 360 degree financial protection with ICICI Prudential Life Insurance का ब्रांड एम्बेसडर बना दिया है, ऐसा आप कह सकते हैं। अच्छा, ये न्यूज़ सूर्य कुमार यादव ने अपने ट्विटर अकाउंट पर भी शेयर की थी और उसमें यदि आप कमेंट्स देखेंगे तो बहुत मतलब बहुत वियर्ड कमेंट्स थे। लोगों ने जो है सूर्य कुमार यादव से ही पूछा है कि आईसीआईसीआई वाले जो है क्लेम नहीं देते, क्या आप इनके बदले आप क्लेम दोगे? <laughs> तो काफ़ी फ़नी कमेंट्स थे, मतलब लोग सूर्य कुमार यादव के ही सिर हुए हुए हैं। तो होता ही है, लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज जो है इनका जो क्लेम सेटलमेंट रेशो होता है कम होता है, तो उस वजह से लोग भी काफ़ी परेशान रहते हैं। कुछ चीज़ें ऐसा है जो लोग भी छुपाते हैं जब पॉलिसी लेते हैं। तो सूर्य कुमार यादव से ही क्वेश्चन कर रहे हैं कि क्या आप दोगे claim? What is the theme for the National Science Day 2023? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 की थीम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है global science for global wellbeing. देखिए आपको जानना चाहिए नेशनल साइंस डे 2023 के लिए जो थीम होगा वो यूनियन मिनिस्टर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने रिलीज़ कर दिया है और थीम होगा global science for global wellbeing.
आपको जानना चाहिए भारत सरकार नेशनल साइंस डे मनाती है हर साल 28 फरवरी को। किस उपलक्ष्य में? जो रमन इफेक्ट की डिस्कवरी है उसके उपलक्ष्य में। तो थीम जो है हर साल पहले ही रिलीज़ कर दिया जाता है, इसका एक दो महीने पहले रिलीज़ कर दिया जाता है। तो आपको जानना चाहिए अट्ठाईस जनवरी अट्ठाईस फरवरी को हम जो नेशनल साइंस डे मना रहे हैं कब से मना रहे हैं? 1986 से, क्योंकि इसी दिन जो सर सी वी रमन थे इन्होंने रमन इफेक्ट डिस्कवरी को अनाउंस किया था, जिसके लिए इन्हें बाद में 1930 में नोबेल प्राइज़ भी मिला था। बाकी आपको जानना चाहिए principal scientific adviser to the government of India doctor Ajay Kumar Sood हैं। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर हम देखने वाले हैं। Which city will host G twenty foreign ministers meet in March 2023? Delhi. Statue of Australia's former women captain Belinda Clark unveiled at Sydney Cricket Ground. Prime Minister Narendra Modi chaired the second National Conference of Chief Secretaries in New Delhi. साथ ही इन्होंने यहाँ पर एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम भी लॉन्च किया है। Which state has topped across the country with average monthly income per agriculture household? Meghalaya. Which state or UT plans to start hydro tourism in collaboration with National Hydroelectric Power Corporation NHPC? Answer is Ladakh. According to the Ministry of Culture report titled Issues Relating to Untraceable Monuments and Protection of Monuments in India, 50 of India's 3,693 centrally protected monuments have gone missing. A bird survey conducted at the Silent Valley National Park identified 141 species, of which 17 were new. So far, 175 species of birds have been spotted in Silent Valley. It is located in Kerala. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इस तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। और जो S B I P O है उसकी मेंस के लिए एक सीरीज़ भी शुरू की गई है, उसमें पहली वीडियो भी डाल दी गई है। तो यदि आप सीरियसली तैयार कर रहे हैं तो आप इस सीरीज़ को ज़रूर देखिएगा। अभी एक ही वीडियो डाली गई है और जल्दी आपको और वीडियोज़ इसमें मिलती रहेंगी। तो जो स्कीम्स पूछी जाती है ना, जोर रहेगा आपकी, आप लोगों की डिमांड रहती है कि स्कीम्स कराइए, तो स्कीम्स ही उसमें आपको पढ़ाई जा रही हैं अच्छे से, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी उसमें कराए जाएंगे, तो आप ज़रूर देख लीजिएगा, पहली वीडियो उसमें आ चुकी है। What is India southernmost tip known as? Recently Rajnath Singh visited it. How many regional Doordarshan channels to become HD program production capable? Besides representing his national side Argentina, which football club is Lionel Messi a part of? Name the co-founder and chief technology office of technology chief technology officer of Zomato who has quit the company. Name the largest and first coal gasification plant in India that will be operational by October 2024. Which e-commerce marketplace has committed that 100% of its electricity needs will come from renewable sources by 2030?
India's coal output went up by what percent to 607.97 million tons during the April to December period of the ongoing fiscal. तो इन सात क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। फ्रेंड्स, रिक्वेस्ट है आपसे ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पार्टिसिपेट किया कीजिए इसमें। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.